हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल क्रिकेट एक्सपर्ट में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एमची दंबरम क्रिकेट स्टेडियम चन्नई के किरकेट पिछ का अपडेटेट पिछ रिपोर्ट के साथ आए हैं यहां पर दोस्तों कुल मि और इस वेन्यू पर होने बाकी हैं तो आज के इस वीडियो में हम इस पिछ रिपोर्ट को और अपडेटेट धंग से जानेंगे कि पिछले तीन मुकाबलों में हमें क्या देखने को मिला और अगले चार मुकाबलों में इस पिछ से हम क्या एक्सपेक्टेशन के साथ जा सक करें हम एमची दंबरम क्रिकेट स्टेडियम जो की चिन्नाई में है और इसे हम पहले चेपक स्टेडियम के नाम से जानते थे इसके पिछ के बारे में तो यहां पर थोड़ा सा धीमा पिछ है जो स्पिनर्स को अमूमन मदद देती है बाउंडी मोडरेट किसिम की है 65 से 70 मी मुकाबले को छोड़ दिया जाए तो कमो बेस यह अपना रूल फालो भी की है यहां पर कुछ वैसे ही खेल हमको देखने को भी मिला है इसके बारे में हम और बैतर से जानेंगे वैसे जो तीन मुकाबले हुए हैं यहां का यह पहला मुकाबला इस वेन्यू पर इस सीजन आ रितुराज गायकवाड ने संतावन तो वहीं पर डिवोन कोनवे ने 47 का स्कोर बनाया दोनों ही ओपनर सांदार सुरुगाद दिये और उसके बाद यहां पर सिवम दूबे के 29 और रमबाती रायडू के 29 छोटी छोटी इनिंग ने बिल्ड की इस स्कोर को 270 तक पहुंचान में तो वहीं पर लखनव के लिए मार्कवूड ने निकाले तीन विकेट जबकि इस्विन गेदवाज रवी विस्नोई के हाथ भी तीन विकेट आया आवेश खान को एक विकेट मिला जबाब में हलाकी लखनव की सुरुगात कोई बहुत अच्छी नहीं रही केल राहुल स सस्ते में निपट गए लेकिन काईल मायर्स ने तिरपनरन बनाए और एक और कैरोवियन साथ ही उनके जो लखनव की ओर से खेलते हैं निकोलस पूरन ने भी अठारा गेदों में 32 रनों की एक तेज इनिंग जरूर खेली लेकिन मुकाबले को जिता नहीं पाए बाकी के बल चौके और 13 चक्के लगे तो दूसरी इनिंग में जब लकनव बैटिंग कर रही थी तो 13 चौके और 9 चक्के देखने को मिले इस पूरे मुकाबले में 422 रन बने और कुल मिला के 14 विकेट गिरे जिसमें तेज गेदबाजों के नाम 6 विकेट तो इस फिनर्स यहां पर 8 वि गेदों 52 रन बनाए तो देवड़ट पैडिकल ने भी 38 रन की एक अच्छी इनिंग खेली साथी अस्विन ने 30 रन बनाए तो हिट मेर ने अंतिम में 18 गेदों पे 30 रन की एक तेज इनिंग खेली वहीं पर सी असके के लिए गेदबाजी करते हुए आकास सिंग तुसार दे में बने रहा लेकिन अंतिम ओभर में तीन रनों से हार गई सी असके की टीम यहां पर कोनवे ने 50 बनाए रहाडे ने 31 रन की इनिंग खेली और आखरी ओबरों में रविंदर जडेजा और महेंदर सिंग धोनी के सामने संदीप सर्मा ने आखरी गेद पर एक जबरजस तिय करते हुए मुकाबला तीन रनों से राजस्तान को जिता दिया था यहां पर राजस्तान के लिए अस्विन और चहल ने दो दो विकेट निकाले अडेम जेमपा के नाम आए एक विकेट तो संदीप सर्मा को भी एक विकेट मिल गये सी एसके की टीम ने छे चक्के और तेरह चोके जरूर लगाए लेकिन तीन रनों से मुकाबला हार गई कुल मिला के मैच में 14 विकेट गिरे जिनमें से पांच विकेट तेज गेदबाजों के नाम तो आठ विकेट इस्पिन गेदबाजों के नाम आए बाकी के टरनाउट हो गए वहीं पर 21 अप्रैल को इस बहुत मुस्किल हो गया संडाइजर हैदराबाद की टीम 20 ओवर में साथ विकेट पे 134 और बना दी गेद बिल्कुल रुक के आ रहा था बैटिंग करना मुस्किल हो रहा था और संडाइजर हैदराबाद के लिए हैरे ब्रुक 18 अभिसेक सर्मा 34 राहुल त्रिपार्थी 21 ह मामूली सायोग बना पाए तो वहीं परचन्नाई के लिए रविंद जडेजा ने तीन विकेट निकाले इसके अलामा आकास सिंग महिस तिक्छडा माथी सा पाथी राना को मिले एक एक विकेट और वहीं वासिंग्टन सुंदर रुन आउट के रूप में बाहर हुए CSK की टीम 18.04 वहरों में तीन विकेट पे 138 रन बना ली और इसका पूरा सरे CSK के ओपनर्स को जाता है रितुराज गायक वाड रन आउट होने से पहले 35 रन की इनिंग कहलते हुए ठोज सुरुवात दिला दिये जबकि डिवोन कोनवे नट आउट रहते हुए 77 रन बनाए इसके बाद हना की जल्दी जल्दी रहाने और राइडू ने अपना विकेट थ्रो किया लेकिन मोहिन अली ने कौनवे के साथ मिलके आसानी से मुकाबला जिता दिया CSK ने सोरचों के और एक छक्के लगाए और यहाँ पर संदाजर हैदराबाद के लिए मैंक मारकंडे ने इस्पिनिट ट्रैक हो गया था थोड़ा सा बहतर स्कोर भी बनने चाहिए करीब 150-150-160 तक के योग यहाँ पर बन सकते हैं लेकिन यहाँ पर इस्पिनर्स के लिए मैच में हर दम कुछ रहने वाला है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यबाद दोस्तों